तो NightWatcher के इस एपिसोड की शुरुआत होती है भाई हमारे क्या बोलते हैं इस आदमी से, जनरल से, जो राजा से ये कहता है सुनो ना यार, जो सामान ले जाना था सामान तैयार हो गया है, मैं जाने को तैयार हूँ, लेकिन जाने से पहले एक छोटा सा हेल्प और चाहिए। राजा भी कहता बोलो क्या हेल्प चाहिए? तो ये भी कहता है आधे हाँ, प्रिंस जिन भाई की जो बीबी यहाँ पर है वही सबसे सुंदर लड़की, उसको भी लेके जाना है, उन्होंने बुलाया है। राजा कहता सच में ये नौकर लोग निकलो, तो नौकर को भेज देता है और कमरे में राजा और जनरल वो दोनों अकेले थे। राजा कहता है एक सेकंड, उसने कर दिया क्या? जनरल भी कहता उसने सब कुछ कर दिया, बस प्रिंसेस यहाँ पे चाहिए। राजा भी कहता चलो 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 लेके जाओ लेके जाओ जल्दी से लेके जाओ। जनरल भी कहता सुनो ना एक छोटा सा रिक्वेस्ट और है, क्या ना जब मैं प्रैक्टिस कर रहा था तो मेरे को छोटा सा प्रॉब्लम हो चुका है, मैं लड़ने के लायक यहाँ पे नहीं बचा हूँ, तो प्लीज़ मुझे ना कोई और बंदा साथ में यहाँ पे चाहिए। तो वो भी कहता राजा एक सेकंड, तुझे चोट यहाँ पे लग गया मगर कैसे बताएगा क्या? वो भी कहता है कि लग गया यार, उतना जानना जरूरी यहाँ पे नहीं है। राजा बड़ा स्मार्ट आदमी है, कमीना भले ही है लेकिन स्मार्ट बहुत ज़्यादा है। लिटरली बिना कुछ बोले राजा अनुमान लगा लेता है। आपको याद नहीं क्या जनरल को चोट कैसे लगा था? हमारे शाहरुख ने एक गौतम बुद्ध की मूर्ति दी थी कि ले बेटे गोल्डन बॉडी की प्रैक्टिस कर लेना, उसने करने की कोशिश की थी लेकिन यार उसको चोट लग गया था, अगर आपको याद होगा तो। तो राजा को ये नहीं मालूम कि शाओ क्वेन का गोल्डन बॉडी द्वारा हुआ, बस उतना मालूम है कि शाओ क्वेन द्वारा हुआ है। ये इसने हमारे शाओ क्वेन को ब्लैकमेल किया था कि मैं तेरे भाई को छोड़ दूंगा अगर तूने मुझे सिखा दिया तो। तो इसका अनुमान लग जाता है कि इसने पक्का शाओ क्वेन को ब्लैकमेल किया था। साले कुत्ते के बच्चे, यानी तू था ये सबके पीछे। भाई तू एक जनरल है, मेरे भाई के लिए काम करने वाला एक इंपॉर्टेंट आदमी है, अगर कोई और यहाँ पर होता ना उसको ख़त्म यहाँ पे कर देता। और अभी के लिए तुझे आइडिया भी है, वो प्रिंसेस कितनी सुंदर यहाँ पर है, भाई बाई चांस कोई आदमी देख लेगा तो भाई उस प्रिंसेस के साथ कुछ भी कर सकता है और तेरी हालत भी ख़राब है। तू ऐसा क्यों करता है यार, तुझे नहीं करना चाहिए था। अब मैं किस आदमी को भेजूँ, नहीं तू मुझे बता किस आदमी को भेजूँ जो प्रिंसेस की प्रोटेक्शन यहाँ पे कर पाए। तो ये भी कहता कोई भी आदमी चलेगा, बहुत ही स्पेशल भी नहीं चाहिए, क्योंकि यार तुमको मालूम ना हो लेकिन प्रिंसेस के पास ना एक कमाल का आर्टिफैक्ट है जिसको अपना रूप बदल लेती है। राजा भी कहता है क्या बात कर रहा है सच्ची में, कहाँ से आया उनके पास? ये भी कहता है मैंने पूछा था, उन्होंने बोला नेशनल टीचर ने दिया है, उसने कई बार यहाँ पर रूप बदला है और यहाँ वहाँ घूमती रहती है। राजा भी कहता ओके ठीक है, जैसे पूरा मैं मैटर डिस्कस कर लूँगा तो तुझे बुला लूँगा। अब आते हैं शौक वैन की ओर, जो नंबर टू को और उसकी जो भूत है ना उसको लेकर मालूम है किधर आता है, सेट में आता है। ये बोल करके मैं तुझे अपनी बॉडी दिला दूंगा। वो भी कहते हैं सच्ची में मुझे रियल इंसानों की बॉडी मिलेगी क्या? शाओ क्वेन भी कहता है या या मिलेगा, तू टेंशन यहाँ पे ना ले। सेट में जैसे एंट्री मारता है, हमको मालूम है सेट का हर एक डिसाइपल हमारे शाओ क्वेन का बहुत ही बड़ा फैन है। वो लोग टूट पड़ते हैं और कहते हैं सर जी अब वापस चले आए, भाई आपको मालूम भी आपको कितना ज़्यादा याद किया, मेरी ये गर्लफ्रेंड है उसको उतना याद नहीं करता जितना मैं आपको याद करता हूँ। बाकी सभी कहते हैं या या आप तो एकदम ईद का चांद यहाँ पर हो गए थे। सब लोग आके उसको घेर लेते हैं। नंबर टू देख के चौंक जाती कि बाप रे, ऐसा बोला जाता है दुनिया में सबसे एटीट्यूड वाले ये सेठ के लोग होते हैं, लेकिन ये लोग इसके सामने इतना प्यारा, इतना नॉर्मल, इतना अच्छा बर्ताव कर रहे हैं, समझ नहीं आता। ये अपनी भूत भी डाउट में आ जाती हुई तो यार ऐसा कैसे हो सकता है। हमारा शाओ क्वेन कहता है कि अरे शांत हो जाओ, टेंशन यहाँ पे ना लो, तुमको जो भी काम है ना वो सारा काम यहाँ पे करवा दूंगा।
और यार अब से मैं भी थोड़ा बहुत अल्केमिस्ट पे ध्यान दूंगा। ये लोग कहते हैं ये हुई ना बात, बहुत ज़्यादा सही। और जो सॉन्ग नाम का लड़का था उससे पूछा जाता, बता भाई तुझे जो मैंने काम दिया था तूने काम पूरा किया या नहीं किया? वो भी कहता सर जी इतने मेहनत करने के बाद मैंने फाइनली यहाँ पे कर दिखाया, आइए मैं आपको दिखाता हूँ। एक कमरे के बाहर आता है और कहता है ये जो कमरा है ना, ये कमरे का दरवाज़ा आपको मालूम शायद नहीं होगा, स्पेशल मेटल से बना है जो मैंने दस दिन का टाइम लगा के यहाँ पे बनाया है, जिसको तोड़ने के लिए मिनिमम है ना लेवल फोर का पावर यहाँ पे चाहिए, समझे कि ना समझे। भूत भी कहती हाँ लेकिन भाई ये जरूरी था क्या? नहीं भाई ये तो अंदर साइड यहाँ पर है, सेठ के इतने अंडर में यहाँ पे कौन आने वाला था। नंबर फोर भी कहती हाँ जिसने भी इसको बनाया होगा ना चोमू आदमी होगा, चोमू आदमी। सॉन्ग को सदमा लग जाता है कि व्हाट, मुंह पे चोमू बोल दिया है, कौन है ये लोग, मेरी बेइज्जती क्यों किए जा रहे हैं। नंबर टू भी कहती सॉरी यार गलती से सच्चाई निकल गई। हमारे शौक भी कहता है अरे यार ये जो लड़की है ना आत्मा, उसके लिए हम यहाँ पर आए हैं, तो चलना यार चलना मिलवाना। तो अंदर लेके आते हैं, वो कपड़ा यहाँ पे हटाता है। हमारे शौकन बड़ा नर्वस था कि भाई उस पता नहीं क्या बना दिया है। हाँ तो भी इंसान यहाँ पे था। तो बेसिकली सॉन्ग ने एक बॉडी यहाँ पे तैयार की है और हमारा शौकन भूत को उसी बॉडी में भेजना चाहता था। तो ये भी देखता है ओके ये तो इंसान लग रहा है। वो भी कहता है या या इंसान लग रहा है, लेकिन ऐसा लगता है धीरे धीरे इसकी हालत ख़राब हो रही है और तीन दिन बाद शायद है ना ये बॉडी डेड बॉडी में बदल जाएगी। हमारा मेन कैरेक्टर भी कहता है एक सेकंड ऐसा क्यों, ओ अब मुझे समझ यहाँ पर आया ऐसा क्यों। इंसान की बॉडी में एंटीबायोटिक्स यहाँ पर होता है, अगर एंशिएंट टाइम का आदमी हमारे मॉडर्न टाइम में आ जाएगा ना तो वो कभी ज़िंदा रह नहीं पाएगा, क्योंकि मॉडर्न टाइम पे जो बैक्टीरिया वायरस आसमान में फैलता रहता है ना, उससे हमारे बॉडी ने एंटीबायोटिक्स तैयार कर लिया है, हमारी बॉडी को कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर पुराने टाइम को कोई और बंदा आ जाएगा, उसकी बॉडी में एंटीबायोटिक्स यहाँ पे नहीं ना है तो उसकी मौत हो सकती है। और ये जो डेड बॉडी इसने तैयार किया है, आई मीन रियल बॉडी, यार इसमें भी वो एंटीबायोटिक्स यहाँ पे नहीं है, तो जाहिर सी बात है वो मर सकता है। नंबर टू भी कहती है लेकिन तो भी ये बॉडी मुझे बड़ा सही लगता है हमारी आत्मा के लिए। तो हमारा मेन कैरेक्टर भी कहता है या, या ये जो भूत है ना उस भूत को बॉडी देने के लिए मैंने तुझे बॉडी तैयार करने को बोला था, जाओ भूत बॉडी में जाओ। तो वो बॉडी में चल जाती है। जैसे जाती है लोग इंतजार कर रहे थे कि वाह नाइस। शौक सोचता है एक सेकंड भाई ये बॉडी लड़के की है और मैंने बोला भी था कि मैं तुझे अपनी कोकुम भाई बना लूँगा तीन साल के लिए, भाई लड़के को कोकुम भाई पॉसिबल ही नहीं है। उतने में ना वो डर के मारे बाहर आ जाती है। सॉन्ग भी कहता है क्या हो गया यार तुम बाहर क्यों चली आई? तो नंबर टू समझाती कि अरे यार ये डेड बॉडी I mean ये बॉडी जो तुमने तैयार की है वो भले से देखने से चमड़े का लग रहा है, लेकिन ये मालूम है क्या, ये बेसिकली एक पत्थर यहाँ पर है और मेरी भूत पागल नहीं है जो पत्थर के अंदर जाए। तो सॉन्ग भी सदमे में आ जाता है क्या मैंने इंसान की नहीं बल्कि पत्थर की बॉडी बना दी है। ये भी सैड हो जाती कि अरे यार इतना मेहनत करने के बाद भी कुछ नहीं मिला। सॉन्ग भी कहता है I am sorry आपने जो भी बोला मैंने पूरी कोशिश की लेकिन मैं कर नहीं पाया, एक आप ही हो जो कोई तरीका बता सकते हो इसे ठीक करने का।
नंबर टू भी आस लगा लेती कि यार यार तू बड़ा स्मार्ट आदमी है, मैंने चेक कर लिया, अब तू ही कुछ कर सकता है। तो शौ can be like अबे नहीं, मेरे पे इतना प्रेशर यहाँ पे ना डालो भाई, मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे को बॉडी बॉडी बनाने नहीं आता। एक सेकेंड, अगर आपको याद होगा पिछले एपिसोड में हमारे बुढ़े ने बोला था कि एक लोटस यहाँ पर है और लोटस इतना कमाल का है जो पत्थर में भी जान डाल सकता है और ये डेड बॉडी भी ऑलमोस्ट पत्थर के बराबर है। तो अगर हमने इस बॉडी के अंदर वो लोटस यहाँ पे डाला या लोटस का पत्ता डाला तो इसमें जान आ जाएगी। तो सुनो सॉन्ग यार, ऐसा ऐसा एक लोटस है जो पत्थर में जान यहाँ पे डाल सकता है, तुम्हारे बॉडी में डाल देगा। वो भी कहता सच्ची में ऐसा कोई होता भी है क्या आइटम? नंबर टू को याद आता है, यस बुढ़े ने बोला था, मैंने खुद यहाँ पे सुना था, सही है यार, बढ़िया आइडिया है। अपना भूत भी खुश हो जाती है, या, या अगर ऐसा यहाँ पर आता तो ये बॉडी में यूज़ कर सकती हूँ। हमारा मेन कैरेक्टर भी समझ आता है, यस नाइन कलर लोटस बोला जाता है जो कि अर्थ सेट का एक टेजर आइटम यहाँ पर है, वो ऐसा काम कर सकता है, वो एल्केमिस्ट के लिए बना है। तो सॉन्ग भी कहता है क्या बात है सच्ची में भाई, प्लीज़ मुझे अपना चूसने दो ना यार, आप तो बड़े ग्रेट आदमी हो। और ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म भी हो जाता है। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।